हेलो इन्वेस्टर्स, वेलकम टू क्रियेटिव मनी मल्टिप्लायर दोस्तो आज के इस वीडियो में हम डिसकस करने जा रहे है पावर ग्रिड कॉर्परेशन ओफ इंडिया लिमिटेड के ब्रेकिंग और इन्पर्टन न्यूज तो दोस्तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना क्या है रिजन स्टॉक का आज के ट्रेडिंग सेशन में लगबग 4 परसंटेज गिरने का दोस्तो फिलाल स्टॉक लगबग 255 रुपिस के आसपार्स ट्रेड करता हमें नजर आ रहा है दोस्तो कंपनी ने बोनस की एनॉंसमेंट भी की है तो दोस्तो चले जानते हैं लेटेस्ट न्यूज पावर ग्रीड कॉर्परेशन आफ इंडिया लिमिटेड के तो दोस्तो ये है न्यूज पावर ग्रीड कॉर्परेशन लिमिटेड के बारे में The company's transmission business saw a marginal increase to Rs.10,829.67 करोड in the first quarter of FY24 from 10,702.98 करोड during the same period last year यानि की company ने marginal increase देखा transmission business के अंदर जो की लगबग 10,829.67 करोड रुपीस का है जो की पिछले quarter में लगबग 10,702.98 करोड रुपीस था पिछले साल Power Grid Corporation of India Limited on July 31st reported a 5.3% drop in consolidated net profit to रुपीस 3,597.16 करोड in the April-June quarter as against रुपीस 3,801.29 करोड a year earlier यानि के Power Grid Corporation of India Limited ने 31st July को अपना quarterly result declare किया जिसके अंदर 5.3% का drop हमने देखा net profit के अंदर जो की लगबग 3,597.16 करोड रुपीस का था जो की पिछले साल लगबग 3,801.29 करोड रुपीस का था the bonus is likely to be credited by September 25 दोस्तों कम्पनी ने अपने बोर्ड से bonus shares भी अप्रूव किया है जो की आगे shareholders के ऊपर हम देख सकते है की अप्रूव आने के ऊपर लगबग 1.3 के रेशियो के अंदर हमें stock split होते हुए नजर आ सकते है September 25 तक Besides, Power Grid also raised funds of up to Rs.12,000 करोड in FY25 from the domestic market the company's board approved raising funds through bonds under private placement which could be issued in the single or multiple transits यानि की Power Grid ने also एक fund raise up किया है जो की 12,000 करोड रूपीस का है उसे भी approval दे चुका है कम्पनी के board ने तो दोस्तों ये था Power Grid Corporation of India Limited के important news कम्पनी 1.3 के अंदर bonus shares अनौंस किये है जो की shareholders के approval के बाद credit होंगे लगबग September 25 के आसपास तो दोस्तों ये है news Power Grid Corporation of India के ऐसे ही analysis और news के वीडियोज देखने के लिए अभी subscribe करें हमारी channel creative money multiplier को और bell notification on करना मत बुलिएगा ताकि जब भी हमारे नया वीडियो आए आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देख सके धन्यवाद and happy investing करना मत भी आए अए गाटिंगा को सबसे और दूलिए और भीडियोज नहां करें फूलिए।